हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे channel agriculture point में। और आज हम लेकर आए हैं bsc agriculture 3rd semester का जो आज ही अभी एग्ज़ाम हुआ है environmental studies and disaster management का, उसका मैं solution paper लेकर आया हूँ जो फुल सॉल्व है। आइए मैच करते हैं अपने अपने नंबर, कितने नंबर आप आए हैं आपने, और Comment में आप हमें अवश्य ही बताएं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की तरफ। वायुमंडल में सी ओ टू की प्रतिशत प्रतिशतता होती है तो कितनी परसेंट होती है वायुमंडल? तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होगा, जीरो पॉइंट जीरो तीन परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न निम्नलिखित में कौन मृदा प्रदूषक नहीं है? तो मृदा प्रदूषक कौन नहीं है? जैव उर्वरक नहीं है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है तीन नंबर, कौन वायु प्रदूषक नहीं है? तो कौन वायु प्रदूषक नहीं है? ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ओ टू गैस जो है वायु प्रदूषक नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है चार नंबर, ग्रीन हाउस गैसें हैं तो ग्रीन हाउस गैसें ये सभी हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन तथा कार्बन मोनोऑक्साइड सभी हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच है, शाकाहारी के इस नाम से भी जाना जाता है, तो शाकाहारी को प्राथमिक उपभोक्ता के भी नाम से जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छः न-, छः नंबर, तालाब, तालाब पारितंत्र के जैविक घटक कौन है? तो मछली, पादप, पादप प्लवक और प-, प्राणी प्लवक सभी हैं, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सात नंबर, तो पृथ्वी में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत कौन है? तो सूर्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य श्रृंखला का अंतिम पोषी स्तर होता है, तो अंतिम पोषी स्तर कौन होता है? डिकम्पोजर होता है, तो ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ नंबर, फसल पारितंत्र का उदाहरण है, तो फसल पारितंत्र का कौन सा उदाहरण है? तो ये कृत्रिम पारितंत्र का उदाहरण है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दस नंबर, ऊर्जा का पिरामिड बनता है, तो ऊर्जा का पिरामिड जो हमेशा सीधा बनता है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्यारह नंबर, जीवाश्म ईंधन है, तो जीवाश्म ईंधन कौन है? उपयुक्त सभी होंगे, इसमें जो है का-, कोयला भी होगा, प्राकृतिक तेल भी होगी, प्राकृतिक गैस भी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, पर्यावरण एक जीवनदायिनी तंत्र है जिसमें सम्मिलित है, तो इसमें, अ, जल, हवा तथा प्रकाश सभी सम्मिलित हैं, तो ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बारह नंबर, कोरोना रोग का लक्षण है, तो कोरोना रोग का लक्षण जो है बुखार, सिरदर्द, स्वाद का खत्म होना, ऑप्शन नंबर डी सभी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौदह नंबर, जलवाष्प है, तो जलवाष्प क्या है? तो जलवाष्प जो है जल की छोटी-छोटी बूंदें होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओजोन दिवस मनाया जाता है, तो ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? सोलह सितंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सोलह नंबर, कोयले का शुद्धतम रूप है, तो कोयले का शुद्धतम रूप कौन है? एर्थेसाइड है, एंथ्रेसाइड है, तो इसमें ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सत्रह नंबर, फसल अवशेषों को जलाने से बड़ी मात्रा में निष्कासित होती है तो क्या कार्बन डाइऑक्साइड गैस निष्कासित होती है? ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अट्ठारह नंबर, चराई खाद्य श्रृंखला में कौन प्राथमिक उपभोक्ता है? तो इसमें बकरी और हिरन होगा। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, प्रकाश की गहनता को द्वारा मापते हैं तो किसके द्वारा मापते हैं? फोटोमीटर द्वारा मापते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीस नंबर, रेफ्रिजरेंट के रूप में प्रयुक्त पदार्थ है तो कौन पदार्थ इसमें प्रयुक्त होता है? इसमें प्रयुक्त पदार्थ है फ्रियोन प्रयुक्त होता है। ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मृदा अपरदन का कारण है, मृदा अपरदन का कारण कौन है? तो मृदा अपरदन का कारण डिफॉर्म डिफॉरेस्टेशन है, तो ऑप्शन नंबर इसका सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है बायोगैस का प्रमुख घटक कौन है? बायोगैस का प्रमुख घटक जो है मीथेन है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओजो तेईस नंबर, ओजोन रिक्तीकरण के परिणाम है तो ओजोन रिक्तीकरण के कौन से परिणाम है? त्वचा कैंसर का बढ़ना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है नेक्स्ट क्वेश्चन चौबीस नंबर है, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत है तो कौन सा स्रोत है? सूर्य है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओजोन परत की मोटाई को मापते हैं तो किससे मापते हैं? ओजोन परत की मोटाई को डॉब्सन यूनिट में मापते हैं, डॉब्सन यूनिट में मापते हैं। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस नंबर, आपदा का रूप है तो आपदा का रूप कौन है? तो इसमें ऑप्शन नंबर उपयुक्त सभी सही होंगे। मृदा अपरदन भी होगा, बाढ़ भी होगा, चक्रवात भी होगा, तो और डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, चक्रवात के केंद्र को कहते हैं तो चक्रवात के केंद्र को चक्रवात की आंख कहते हैं। ऑप्शन ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मृदा अपरदन का धरातल संबंधी कारक है तो कौन कारक है धरातल संबंधी? इसमें जो है उपयुक्त सभी होगा, ढाल भी होगा, ढाल प्रवणता भी होगा, सापेक्षिक धरातल भी होगा, ढाल के घटक भी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है उनतीस नंबर, भूस्खलन नियंत्रण तकनीकी क्या है? तो इसमें जो है एस्फाल्ट के ढाल को, एस्फाल्ट से ढाल को ढालना होता है। एस्फाल्ट मतलब एक डामर होता है, डामर डाल दिया जाता है तो भूस्खलन रुक जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है भूस्खलन न्यूनीकरण की प्रक्रिया है तो न्यूनीकरण की प्रक्रिया क्या है? डी वाला ऑप्शन सही होगा। विषयक मानचित्रण होता है, पूर्व चेतावनी होती है, जोखिम विश्लेषण होता है, तो ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतीस नंबर, टाइफून, हरिकेन व मोरा है तो ये ये क्या है? एक एक चक्रवात है, तो ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में हिम हिमस्खलन प्रवण क्षेत्र है तो इसमें क्या है? उपयुक्त सभी होगा, ये हर जगह पाया जाता है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और जम्मू कश्मीर तीनों जगह, तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पृथ्वी पर प्रजातिगत विभिन्नता क्या कहलाती है? तो जैव विविधता कहलाती है। ऑप्शन नंबर इसका ये सही होगा। ये दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और दोस्तों के पास अपने भेजना ना भूलेगा, क्योंकि आने वाली वीडियो कल स्टेटिकल मेथड की होगी जो अभी दो घंटे में आ जाएगी।
चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, निम्नलिखित एक जीवाश्म ईंधन नहीं है। तो कौन नहीं है जीवाश्म ईंधन इसमें? इसमें यूरेनियम नहीं है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर ऊर्जा क्या कहलाती है? सौर ऊर्जा जो है होती है सोलर एनर्जी कहलाती है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपदा प्रबंधन योजना के तीन चरण क्या हैं? तो आपदा प्रबंधन योजना के तीन चरण, ऑप्शन सी सही होगा। योजना प्रबंधन व कार्य प्रतिफल होता है, ऑप्शन सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है चौबीस चौंतीस, नेक्स्ट क्वेश्चन है सैंतीस नंबर, चेरनोबिल आपदा, चेरनो चेरनोबिल आपदा संबंधित है तो किससे संबंधित है? ये परमाणु आपदा से संबंधित है, ऑप्शन बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एन आई डी एम का मुख्यालय कहाँ है? तो एन आई डी एम का मुख्यालय जो है हैदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ह्यूगो फ्रेमवर्क घोषणा संबंधित है तो ये किससे संबंधित है? तो ये ऑप्शन सी सही होगा, ए एंड बी दोनों जोखिम न्यूनीकरण से संबंधित है और जोखिम सुरक्षा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन चालीस नंबर है, आपदा प्रबंधन में मुख्य भूमिका किसकी है? तो ये किसकी मुख्य भूमिका होती है इसमें? इसमें जो है उपयुक्त सभी होगा, गैर सरकारी संगठन, क्षेत्रीय और अर्धसैनिक बल सबकी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस नंबर, भूकंप द्वारा मापते हैं क्या, किसके द्वारा मापते हैं? सिस्मोमीटर द्वारा मापते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? नरेंद्र मोदी हैं, ऑप्शन ए इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राकृतिक संसाधन के प्रकार हैं तो कितने प्रकार हैं? इसमें भी ऑप्शन नंबर डी सही होगा, ऊर्जा संसाधन, जल संसाधन, भूमि संसाधन सभी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री राहत कोष की स्थापना की थी किसने? जवाहरलाल नेहरू ने की थी, ऑप्शन नंबर इसका बी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव जनित आपदा का उदाहरण है तो कौन है? परमाणु आपदा, जैविक आपदा दोनों होंगे इसमें, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप की तीव्रता से क्या संकेत मिलता है? तो एनर्जी रिलीज होती है, इसमें ऑप्शन नंबर ए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घरेलू कचरा का प्रकार है, घरेलू कचरा का प्रकार क्या है? उपयुक्त, उपयुक्त सभी होगा इसमें, डी नंबर, रसोई का कचरा, पुरानी दवाएं, प्लास्टिक और पेपर सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू सतह में गहरी दरार क्या कहलाती है? तो फॉल्ट कहलाती है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उष्णकटिबंधों में सबसे बड़ा प्राकृतिक जोखिम है तो क्या जोखिम है सबसे बड़ा प्राकृतिक? तो इसमें उपयुक्त डी होगा, उष्णकटिबंधों में बाढ़, सुनामी और तूफान सभी होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्लाइडिंग बाउंड्री का उदाहरण है तो ये फॉल्ट होगा उदाहरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी पिरामिड के प्रकार हैं तो क्या प्रकार हैं? ऑप्शन नंबर इसका डी सही होगा, जैवभार का पिरामिड, संख्या का पिरामिड और ऊर्जा का पिरामिड। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थलमंडल किसका भाग है? तो ये पपड़ी का भाग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जमीन के समीप परतदार बादल किससे बनते हैं? तो ये किससे बनते हैं? कोहरा से बनते हैं, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायु प्रदूषण से पौधे का सबसे अधिक प्रभावित भाग है तो क्या प्रभावित होता, प्रभावित होता है? पत्ती होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में आपदा प्रबंधन का राष्ट्रीय संस्थान कहाँ है? तो ये कहाँ पर है? ये दिल्ली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है छप्पन छप्पन नंबर, इकोसिस्टम शब्द किसने दिया था? तो इकोसिस्टम जो है टांसले ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे द्वारा संपन्न क्रिया है, तो पौधे द्वारा संपन्न क्रिया जो है प्रकाश प्रकाश संश्लेषण, वाष्पोत्सर्जन, श्वसन सभी होंगे। ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्यावरण अध्ययन का उद्देश्य होता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर डी इसमें भी सही होगा। इसमें पर्यावरण प्रेमी संवेदी समाज का निर्माण होना, पर्यावरण अनुकूल व्यवहारिक शिक्षा देना, पर्यावरणीय दशाओं के संबंध में चेतना पैदा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन्वायरमेंट शब्द की उत्पत्ति हुई है, तो इन्वायरमेंट शब्द की किससे उत्पत्ति हुई है? फ्रेंच भाषा से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन, जेरार्क अनुक्रमण होता है, तो किससे होता है जेरार्क अनुक्रमण? तो इसमें ऑप्शन नंबर जो है लास्ट का सही होगा, रेगिस्तानी भूमि पर होगा। ये दोस्तों आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। Thanks for watching.